मैं हूं चंद्रपाल राजभर। आइए एक बार फिर से फ्रेस्को सेस्को तकनीक के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। आइए ज़्यादा समय ना गंवाते हुए प्रश्नों की तरफ चलते हैं। फ्रेस्को बोमो प्रविधि किसे कहते हैं? फ्रेस्को फ्रेस्को बोमो प्रविधि किसे कहते हैं? किसी भी भित्ति पर रंग लगाना बोमो प्रविधि है। नंबर बी, किसी भी प्रकार के रंग का ताज़ा भित्ति पर लगाना। नंबर सी, विशेष प्रकार से तैयार प्लास्टर पर भूमिज प्राकृतिक रूप से प्राप्त रंग लगाना बोमो प्रविधि कहलाती है। इसमें से कोई नहीं। मित्रों ये क्वेश्चन आपका सही है, सी नंबर, सी नंबर। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं कि कैसे क्या है ये। ये जैसे भित्ति चित्रण की वह विधि है जिसके दीवारों पर गीले प्लास्टर पर ही पतले रंग लगाए जाते हैं और प्लास्टर सूखने के साथ ही पक्के हो जाते हैं। इसे आर्द्र चित्रण भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेस्को बूमो पद्धति से चित्र बनते हैं। फ्रेस्को बूमो पद्धति से चित्र बनते हैं, किस पे बनते हैं? लकड़ी के पट्टे पर, कागज़ पर, दीवार, दीवार की गीली सतह पर, कपड़े पर। श्योर सी बात है, आप जानते ही हैं, ये दीवार की गीली सतह पर बनती है और साथ साथ में सूखते, मतलब प्लास्टर सूखते समय ये पक्का हो जाता है। तो श्योर सी बात है, इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेस्को सेस्को चित्र में चित्रण के लिए किस प्रकार की भित्ति प्रयोग में लाई जाती है? फ्रेस्को सेस्को चित्र में चित्रण के लिए किस प्रकार की भित्ति प्रयोग में लाई जाती है? शुष्क भित्ति, गीली भित्ति, कागज, कैनवस। अब अभी हमने पढ़ा फ्रेस्को बूमो, अब ये क्वेश्चन है फ्रेस्को सेस्को। आपको थोड़ा सा यहाँ ध्यान देने की बात है कि फ्रेस्को बूमो जो होती है वह गीली पद्धति होती है और फ्रेस्को सेक्को जो होती है वो सूखी पद्धति होती है। तो ये शुष्क पद्धति में आएगा, ऑप्शन नंबर ए सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेस्को सेको तकनीक भारत में किस चित्र शैली से संबंधित है? फ्रेस्को सेक्को तकनीक भारत की किस चित्रण शैली से संबंधित है? अब इसके बारे में देखिए, पहाड़ी शैली, अजंता चित्र शैली, आधुनिक चित्रण शैली, प्रागैतिहासिक चित्रण शैली। तो ये मित्रों है आपकी होगी प्रागैतिहासिक चित्रण शैली, यानी कि क्वेश्चन नंबर डी। चलिए कैसे थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं कि अजंता की जो चित्रण शैली यूरोप के फ्रेस्को सेस्को तकनीक से संबंधित है, सभी जानते हैं, क्योंकि फ्रेस्को सेस्को तकनीक की सतह अजंता चित्रण शैली में गुफा के भीतरी दीवारों पर पतला लेप करके समतल बनाया जाता था और पुनः सूखने के बाद उस पर चित्र बनाया जाता था। इस शैली का प्रयोग जिपोत्रो ने भी किया था। माइकल एंजेलो द्वारा तैयार किया गया चित्र जेनेसिस द लास्ट जजमेंट इस तकनीक का सबसे बेहतरीन उदाहरणों में से एक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेस्को सेक्को चित्र में चित्रण के लिए किस प्रकार की भित्ति प्रयोग में लाई जाती है? अभी हमने बताया फ्रेस्को सेक्को चित्रण में, फ्रेस्को सेक्को चित्र में चित्रण के लिए किस प्रकार की भित्ति प्रयोग में लाई जाती है। अभी हमने बताया फ्रेस्को बोमो गीली पद्धति होती है, फ्रेस्को सेस्को जो है ये सूखी पद्धति होती है। तो ये होगा सूखी पद्धति, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेस्को सेक्को पद्धति से चित्र बनाए गए थे। फिर से एक बार प्रश्न को सुनिए। फ्रेस्को सेक्को पद्धति से चित्र बनाए गए थे इटली में, जयपुर में, अजंता में, इसमें से कहीं नहीं। कहाँ बनाए गए थे? ये बनाए गए थे अजंता में, अजंता में बनाए गए थे। आगे बढ़िए। जोगी मारा गुफा किस पहाड़ी में स्थित है? हाँ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जोगी मारा गुफा किस पहाड़ी में स्थित है? सतपुड़ा, हिमालय, नीलगिरी, रामगढ़। ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, रामगढ़। कहाँ स्थित है? रामगढ़। कैसे स्थित है इसके बारे में जानिए। देखिए, जो जोगीमारा गुफा रामगढ़ की पहाड़ियों में स्थित है, जानते हैं? नहीं जानते हो जान लीजिए। जो तीर्थ स्थल की भी, मतलब यह एक तीर्थ स्थल भी है। यह गुफा अमरनाथ नामक स्थान पर नर्मदा नदी के उद्गम स्थल पर स्थित है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने अपनी प्रारंभिक उत्तर कुंजी में इस प्र, इस प्रश्न का उत्तर विकल्प जो है वह दिया था सतपुड़ा, जबकि उत्तर कुंजी में इसका विकल्प होना चाहिए था रामगढ़, और यही रामगढ़ सही है। चलिए, इसमें महत्वपूर्ण अगर तथ्य जानने की कोशिश करें तो इस गुफा के समीप सीटा बोगा या शीतला लांगड़ा गुफा है, जो एक प्रेक्षागृह थी। डॉक्टर ब्लॉक के अनुसार जोगीमारा गुफा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व, मतलब 300 ईस्वी पूर्व की है। जोगीमारा के चित्र शैली सांची और भरहुत से मिलती जुलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जोगी मारा गुफा, जोगी मारा गुफा ईसा से कितने वर्ष पूर्व के चित्र मिलते हैं? जोगी मारा गुफा में ईसा से कितने वर्ष पूर्व के चित्र मिलते हैं? तो ये जानते हैं, अभी हमने ऊपर बताया कि तीन सौ, तीन सौ ईसा पूर्व, तो ये सही होगा option number A, option number A. चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। जोगी मारा गुफा की लंबाई है, जोगी मारा गुफा की लंबाई है कितनी फीट? जोगी मारा गुफा की लंबाई है दस फीट। कितनी फीट? दस फीट। कैसे? जोगी मारा गुफा जो है वो बहुत सकरी है और छोटी है। इसकी मतलब लंबाई दस फीट, चौड़ाई तथा ऊंचाई छः छः फीट है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। जोगी मारा गुफा कहाँ स्थित है? जोगी मारा गुफा कहाँ स्थित है? जोगी मारा गुफा सभी जानते हैं, यह छत्तीसगढ़ में स्थित है। जोगी मारा गुफा कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। जोगी मारा के चित्र बने हैं, जोगी मारा के चित्र बने हैं। साथियों वैसे तो जो है ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजन में है, लेकिन अभी हम कंफ्यूजन को दूर करते हैं, थोड़ा सा इसको देखिए। वैसे जहाँ जोगी मारा, जोगी मारा की बात जहाँ पर छत पर, ये पृष्ठभूमि पर नहीं, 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 सॉरी सॉरी, ये लगाइए आप, जोगी मारा की गुफा जो है ये सफ़ेद पृष्ठभूमि पर बनाई गई है। ये सफ़ेद पृष्ठभूमि, हाँ सफ़ेद पृष्ठभूमि पर बनाई गई, ठीक, ओके, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखते हैं, जोगी मारा किस लिए प्रसिद्ध है? जोगी मारा किस लिए प्रसिद्ध है? मूर्तियों के लिए, भित्ति चित्र के लिए, योगियों की समाधि के लिए, इसमें से किसी के लिए नहीं। जोगी मारा किस लिए प्रसिद्ध है? तो सभी जानते हैं जोगी मारा मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। जोगी मारा किसके लिए प्रसिद्ध है? मूर्तियों के लिए। कैसे प्रसिद्ध? जोगी मारा मतलब भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, जानते हैं। यहाँ के भित्ति चित्र में पशु, पक्षी, स्त्री, पुरुष, मकान, तालाब, पुष्प आदि का अंकन भी किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अजंता के भित्ति चित्रों से पहले गु-, किस गुफा में भित्ति चित्रण हुआ? हाँ, अजंता के भित्ति चित्रों में से, अजंता के भित्ति चित्रों से पहले किस गुफा में भित्ति चित्रण हुआ? बाघ गुफा, जोगीमारा गुफा, सिंघनपुर, एलिफेंटा। तो ये सबसे पहले हुआ भित्ति चित्रण जो है जोगी मारा गुफा में, जोगी मारा गुफा में। ये जैसे अजंता का जो भित्ति चित्रण है ये सबसे पहले जोगी मारा में चित्रण इसका मिलता है। जोगी मारा की गुफाओं को भित्ति चित्रण।
शुरुआत मानते हुए अजंता की आरंभिक कला का प्रेरक माना जाता है। इसमें कुछ विद्वान का यह भी कहा मानना है कि जोगी मारा की जो भित्ति चित्रण परंपरा है वह अजंता की आरंभिक भित्ति चित्रण शैली का प्रेरक है। यानी कि जब जोगी मारा गुफा का चित्रांकन हुआ था तो जो अजंता में चित्रांकन हुआ वह जोगी मारा गुफा से संबंधित, मतलब उससे लिया गया है। और जोगी मारा के चित्रों की रचना शैली समकालीन भरहुत, सांची और सांची की मूर्तिकला से मिलती जुलती है। तो ये जो है ये जो है जोगी मारा की गुफा नंबर बीस है। चलिए आगे, भित्ति चित्रण की कला, भित्ति चित्रण की कला भारत में कहाँ से प्रारंभ हुई? भित्ति चित्रण की कला भारत में कहाँ से प्रारंभ हुई? भित्ति चित्रण की कला जो है भारत में प्रारंभ हुई है, ये है अजंता से मानी जाती है, अजंता से मानी जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सॉरी, क्वेश्चन सभी खत्म हो गए। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे कुछ फ्रेस्को सेस्को तकनीक से रिलेटेड। आगे के लिए हम आपको अजंता फ्रेस्को के बारे में अध्ययन कराएंगे। तब तक इन प्रश्नों का आप अध्ययन कीजिए, देखिए, समझिए और अगर प्रश्न अच्छे लगें तो इसका अध्ययन कीजिए, खूब मेहनत कीजिए, आगे बढ़िए। धन्यवाद।